प्रितार्स जोशी एंड आई होग यॉल आर विल विल वी फाइन दूइंग ग्रेट मैं सबसे पहले आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल की डॉस पर स्वागत करता हूं और जितने भी लोग इस चैनल पर नए हैं उन सबसे रिक्वेस्ट करता हूं की चैनल को सबस्क्राइब ज़रूर करें जैसा कि आपको दिखी रहा है कि हम लोग एक्सपोनेंट्स इन पावर्स को पढ़ रहे थे और इसमें हमने एक्सपोनेंट्स इन पावर्स का इंट्रोडक्शन देखा था introduction जाना था कि क्या exponents क्या होते हैं उनकी powers क्या होती है और introduction के बाद हमने इसमें क्या पढ़ा था introduction के बाद हमने laws of exponents के बारे में जाना था laws of exponents के बारे में हमने पढ़ा था और इसी पे बेज हमने क्या करे थे कुछ questions करे थे इसी इस्फे बेशन रबने क्या करेए इनी लॉज्व करेटे, इनही लॉज्व पे बेशन कुछ कुछ करेए तो सबसे पहले हमने exponents & powers का introduction पढाथा कि EXPONENTS क्या होते हैं powers क्या होती है laws of exponents क्या होते हैं और उन पे बेशन नंए कुछcon भी करे थे laws of exponents पर बेस्ट आज हम क्या पढ़ने जा रहे हैं आज हम exponents and powers का यह पार्ट पढ़ने जा रहे हैं जिसको हम बोलते हैं scientific notations using exponents तो आज हम पढ़ेंगे scientific notations using exponents scientific notation using exponents अब यह है क्या scientific notations using exponents यह है क्या तो सबसे पहले इसका एक definition है या एक तरीके से एक लाइन अगर हम समझें कि scientific notation है क्या तो scientific notation क्या है a number is set to be in scientific notation if it is expressed as the product of number between 1 to 10 and integral power of 10 तो यह तो रही बात scientific notation की definition की कोई भी number scientific notation में कब कहलाया जाता है कोई भी number को हम scientific notation में कब कहेंगे अगर उस number को हम किसके product के तोर पर यूज कर सकते हैं अगर उस number को हम पहले तो 1 to 10 की form में लिखें और कैसा होना चाहिए 1 to 10 के बाद उसकी जो power होनी चाहिए वो किसकी power में होना चाहिए 10 की powers में होना चाहिए नहीं समझ आया तो इसको एक example से देखते हैं उससे मैं समस्ता हों कि आप लोगों को समझ में आ जाएगा जैसे मान लीजिए आपको कोई example दिया है कोई number दिया है example में 4 to 6 000 अब इसको अगर मुझे scientific notation में करना है तो मैं इसको scientific notation में कैसे करूंगा सबसे पहले हमारी कोशिश रहती है कि यह number जो है यह जो number है यह number को हम 1 to 10 की form में लिखे मतलब इस number को 1 से 10 के बीच में लिया है अब 1 से 10 के बीच में कैसे लाएंगे तो scientific notation में सबसे बड़ा फंडा क्या होता है कि आपको first digit के बाद decimal लगाना होता है जो first non zero digit होगी उसके बाद क्या आएगा decimal आएगा decimal जो आएगा आपका decimal विलकम आफ्टर फॉर्स्ट नॉन जीरो डिजिट के बाद तो अगर मैं लिखना चाहूं तो इसको मैं कैसे लिखूंगा 4.26 into 10 to the power 5 4.26 into 10 to the power 5 तो यह हमारा क्या लिखा हमने इसको scientific notation में लिखा इसी तरीके से अगर हमारे पास 81 1 2 3 4 5 6 7 8 9 इस तरीके से अगर कोई नंबर है और इसको scientific notation में लिखना है तो हम कैसे लिखेंगे इसको scientific notation में 8.1 मैंने बोला decimal आपका first non digit non zero digit के बाद आजाएगा आपका decimal और इसके बाद हम क्या कर देंगे इसको 10 to the power तो 8.1 into 10 to the power 10 हमारा क्या आजाएगा answer आजाएगा अब यह मैं कैसे कर पा रहा हूं यह 10 की power कैसे लग रही है यही सीखना है आज हमने कि scientific notation में हम कैसे use करके कैसे scientific notation को use करके किसी भी number को हम scientific form में लिख सकते हैं और अगर इस form में दिया है तो उसकी standard form में कैसे लिख सकते हैं तो कहने का मतलब यह वाली जो form है हमारी इसको बोलेंगे हम standard form और जो यह वाली form है इसको हम बोलेंगे scientific notation जो हम पढ़ी रहें scientific notation तो आईए जानते हैं कि हम scientific notation में कैसे किसी number को लिख सकते हैं जैसे इसका एक rule समझ लीजे या trick समझ लीजे मान लीजे अगर आप decimal को राइट hand side की तरफ लिजाएंगे अगर आप decimal को अगर आप decimal को right hand side की तरफ move करेंगे अगर आप decimal को right hand side की तरफ move करेंगे तो जो 10 की power आएगी वो negative आएगी क्या आएगी negative आईगी तो सीधे हाथ की तरफ अगर आप decimal को चलाएंगे तो power कैसी आईगी negative तो यह तो पहला trick हो गई या rule हो गया कुछ भी समझ सकते हैं आप इसे और second है कि अगर आप left hand side की तरफ को चलेंगे कहां की तरफ को move करेंगे decimal को कहां की तरफ move करेंगे decimal towards left side left side की तरफ move करेंगे तो जो power आईगी वो कैसी आईगी positive आईगी कैसी power आईगी आपकी positive power आईगी तो ये सबसे पहला rule होता है इसका कि अगर आप right की तरफ move कर रहे हैं तो जो 10 की पावर यहां पे लिखी गई है वो किस कैसे में में और अगर आप लेफ्ट की त्रफ को मूफ करेंगे लेफ्ट की तरफ को चलेंगे जोज आईगि वो यह कैसी जाइगी तो देखते हैं कि कैसे हमने करा एक कुश्यं लेते हैं मां लीजिये आपके पास पहला कुश्यं प्रफल गॉंट 1, 2, 3, 4 and this is 5 and we have to convert it into in scientific form scientific notation अब इसको मुझे scientific notation में लिखना है तो मैं इसको scientific notation में कैसे लिखूंगा तो अब यह देखे decimal मैंने क्या बोला first non zero digit के बाद आना चाहिए जो हमने सबसे पहले पढ़ा था हमने सबसे पहले क्या देखा था जो decimal आना चाहिए यह आपका first non zero digit के बाद आना चाहिए यह जो decimal है यह आपका first non zero digit के बाद आना चाहिए तो चलिए देखते हैं यहाँ पर first non zero digit कौनसी है five तो decimal हमारा कहां की तरफ को मूव करेगा right hand side की तरफ को मूव कर रहा है right hand side की तरफ को मूव कर रहा है one two three four five तो हमारा decimal कितने digit आगे move करा 5 डिजिट आगे move करा 5 तो 5.0 into 10 to the power कितने डिजिट आगे गए हम 1,2,3,4,5 5 तो आएगा power कितनी आजेगी 5 लेकिन कहां की दरफ को move करा हमने right की दरफ को move करा इस decimal को मैंने right की दरफ move करा कितने places move करा 5 places लेकिन right की तरफ को move करा तो मैंने क्या बोला था अगर हम कहा की तरफ को move करेंगे right की तरफ को move करेंगे तो power कैसी आएगी negative आएगी तो यहाँ पर power कैसी हो जाएगी negative हो जाएगी तो यह हमने इसको किसमे convert कर दिया scientific notation में इसी तरीके से अगर मैं कोई दूसरा question लूँ या दूसरा example लूँ तो यह है 0.000237 अब मुझे इसको भी scientific notation में convert करना है scientific form में लिखना है तो मैं कैसे लिखूंगा पहली non-zero digit यहाँ पर कितनी है 2 है तो decimal कहाँ पर आजाएगा 2 के बाद तो 1, 2, 3, 4 तो 4 digit के बाद क्या आगया decimal आगया 3, 7 को हम ऐसी लिखते हैं into 10 to the power कितनी होगी 1, 2, 3, 4 10 to the power minus 4 10 to the power minus 4 क्यों आए क्यों कि हम decimal कहाँ की तरफ को move करा रहे right hand side की तरफ को दोनों question में मैंने decimal कहाँ की तरफ को move करा रहा right hand side की तरफ को move करा रहा यही कारण है कि हमारी जो 10 की power आई वो किस में आई negative माई दूसरी बात जो अगर मैं definition में चलू इसकी अगर हम definition में फिर से चलते हैं तो definition में देखिए क्या बोला है किसी भी number को scientific notation में कब कहा जाएगा जब उसको हम किसके product के तोर में express करें 1 to 10 के बीच में आना चाहिए number और power कैसी होनी चाहिए integral power of 10 होनी चाहिए integral power of 10 मतलब power integral number होनी चाहिए 1,2,3,4 या minus 1, minus 2, minus 3 तो देखिए यहां पर आपका number जो था यह 1 to 10 के बीच में नहीं था तो हमने इसको 1 to 10 के बीच में भी करा और product किसका करा 10 की power का integral power भी आई तो a number is expressed as a product of a number between 1 to 10 and integral power of 10 integral power of 10 भी आगई और इस number को हमने 1 to 10 के बीच में भी क्या कर दिया express कर दिया चलिए और अगर कोई question मुझे दिख रहा है यहां पर इस question को भी करने की मैं कोशिश करता हूं यहां पर थर्ड कोश्चन इस 0.00312 0.00312 अब फिर से क्या यह 0 1 और 10 के बीच में है नहीं है तो 1 और 10 के बीच में लाने के लिए ही हम क्या करते हैं decimal को first non zero digit के बाद लाते हैं तो first non zero digit क्या है 3 तो 1, 2, 3 तो 3 digit के बाद आपका decimal आ जाएगा तो 3.12 बन गया अब decimal कहा की दरफ को मूँव करा राइट हैंड साइड की दरफ को मूँव करा यह हमारी राइट हैंड साइड हैंड साइड की दरफ को मूँव करा तो कितने digit आगे मूँव करा 1, 2, 3 तो 10 to the power minus 3 तो 3.12 into 10 to the power minus 3 is our answer next question is 0.123456 1, 2, 3, 4, 5, 6 मेरे पास बूख है बूख से देखे आपको बता रहा हूँ 6, 1 तो अब इसमें क्या ये नमबर 1 से 10 के बीच में दिख रहा है नहीं ये 1 से 10 के बीच में तो आई नहीं तो इसको पहले 1 से 10 के बीच में convert करने के लिए हम क्या करते हैं decimal को first non zero digit के बाद लाते हैं तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 तो 6.1 into 10 to the power 7 क्या ये सही है नहीं है क्यों सही नहीं है क्योंकि decimal कहां की तरफ को move करा right hand side की तरफ को move करा तो power कैसी आएगी negative power आएगी इसी तरीके से अगर मेरे पास कोई question है 4, 1, 2, 0 इसको मुझे किस में convert करना है scientific notation में convert करना है scientific notation में convert करने के लिए number 1 से 10 के बीच में होना चाहिए और आपका जो power है वो 10 की power में होना चाहिए तो क्या ये 1, 2, 10 के बीच में है नहीं है तो मान लीजे यहां पर decimal निखने ही रहा है तो हम ये मान के चलते है last digit के बाद decimal होगा इसके आगे कितने भी 0 लगा लीजे उससे कोई matter नहीं करता है क्यूंकि decimal के बाद कितने भी 0 हो उससे कोई फरक नहीं पड़ता है किसी भी number पे तो 4, 1, 2, 0 है तो यहां पर मैं decimal मान के चल रहा हूँ तो decimal के कहां आएगा first non zero digit के बाद आएगा तो 4, 1, 2, 0 हो जाएगा into 10 to the power कितने digit हम आगे ले गए है decimal को 1, 2, 3 तो 3 digit तो क्या यहां पर power negative आएगी नहीं आएगी क्यूंकि अब की बाद यह जो decimal था यह कहां की तरफ को move करा गया left hand side की तरफ को move करा गया और जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था कि अगर decimal left hand side की तरफ move करता है तो power कैसी होती है positive होती है एक और question हम try कर सकते हैं जैसे 6th question मैं बोलू 5, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5 यह हमारे पास क्या है एक number है क्या यह 1, 2, 10 के बीच में है नहीं है तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा decimal को यहां मान के चलूँगा हम यहां पर assume कर देगी यहां पर decimal है तो कितने 5, 1, 2 into 10 की power 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 7 minus आएगा नहीं आएगा क्योंकि अपकी बार जो decimal move करा गया है scientific notation में convert करा है यह जितने भी हमने questions करें हैं यहां पर इन सबको इनकी standard form से scientific notation में convert करा है scientific notation scientific notation अब अगर मैं बोलूँ कि आपको scientific notation में question दिया गया है और उसको standard form में convert करना है तो हम कैसे करेंगे जैसे पहला question अगर मेरे को दिख रहा है यहां पर first question is 5.72 into 10 to the power minus 3 अब इसको कैसे करेंगे अब यहां पर जो हमने loss पढ़े थे exponents के उन्हीं को हम यहां पर क्या करेंगे use करेंगे तो सबसे पहले हम क्या करेंगे 5.72 इस 10 to the power 3 को minus 3 को reciprocal करेंगे पताया था मैंने आपको कि अगर power negative है तो उस पूरे number को आप reciprocal कर दीजे तो वो exponential form वाला जो number होगा उसकी power कैसी हो जाएगी positive हो जाएगी तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं 5.72 whole upon 10 to the power 3 means 1, 2, 3 अब यहां पर देखें नीचे denominator में 3 zeros है तो decimal कितने digit आगे जाएगा 3 digit आगे जाएगा तो 572 तो एक digit आगे और एक और digit आगे 3 digit आगे means 1, 2, 3 तो 0.00572 will be our answer 0.00572 will be our answer next is next is 1.76 into 10 to the power minus 8 1.76 into 10 to the power minus 8 अब यह हमारा question है इसको मुझे फिर से किस में करना है standard form में करना है यह हम क्या कर रहे है scientific notation से यह scientific notation है यह पूरा का पूरा जो दिया गया है यह scientific notation में दिया गया है scientific notation और जो यह वाली form है यह हमारी कौन सी form है standard form this is the standard form so we are converting it from scientific notation to standard form now now 1.76 है इसको मैं कैसे करूँगा 1.76 into 10 to the upon मैं ली जाऊँगा क्यों पावर negative से positive होगा 1.76 upon 10 to the power 8 means 1, 2, 3, 4, 5, 6 7, 8 that is 176 यह भी जगा गम पढ़ जाएगी इसको थोड़ा रप करके फिर से लिखते है 176 कितने डिजिट आगे जाएगा 8 डिजिट डेसिमन आगे जाएगा तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 पॉइंट तो 0.000000000176 this is our answer साइंटिफिक नोटेशन था और साइंटिफिक नोटेशन से हमने स्टैंडर्ट फॉर्म में कैसे कनवर्ट करते हैं कुश्चन को या किसी भी एक्स्पोनेंशल फॉर्म को वह हमने जाना सो आई होप आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी क्वेरी के लिए आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट भी कर सकते हैं थैंक यू